Dilip Ghosh जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आप सांसद हैं भारतीय जनता पार्टी के और वाइस प्रेसिडेंट हैं बीजेपी के। बहुत स्वागत है Dilip Ghosh जी आपका। मेरा सीधा सा सवाल, ममता बनर्जी ने आज कहा है कि बीजेपी बाहरी गुंडों को बुलाकर प्रदेश में दंगे करवाती है और मुझे हर समय अलर्ट रहना पड़ता है। क्या है इस पर जवाब आपका?
देख, देखिए, पूरा बंगाल में ये जो तीसरी बार सरकार आई है TMC की, उसके बाद आग जल रही है।
हम्म।
रोज का रोज आ रहा है। केंद्र के कितना टीम जा रहा है, बच्चों का ऊपर सात साल की लड़की की बलात्कार होती है, हत्या हो जाती है, कोई उसका आ, समाधान नहीं आता है। उनके पार्टी के कार्यकर्ता आपस में गोलीबारी करके दो मारे गए परसों तेरसों दिन। पूरा बंगाल में बम बंदूक की आवाज आ रही है। और आज जो रामनवमी की शोभा यात्रा पूरा गांव-गांव में हो रहा है, सैकड़ों जगह में। अब दो तीन जगह गड़बड़ हुआ और दो तीन दिन से गड़बड़ चल रही है, बंद नहीं हो रहा है।
हम्म।
मैं खुद था रिषड़ा में, हजारों लोग रास्ते में थे, आराम से दो घंटा से ज्यादा यात्रा चल रहा था, पहुंचने वाले ही था।
हम्म।
बीच में मस्जिद था और उनसे पथराव शुरू हुआ। हम भी फंस गए थे बीच में, कहीं आग जल, जल रहा है, बम बिल रहा है, ईंटा पत्थर मेरे पास मेरे साथ चलने वाले एमएलए का सर फूट गया, कितने लोगों का सर फूटा, और वो तो हो गया। कल रात को फिर पथराव हुआ, अब ट्रेन बंद है, गवर्नर को उतरना पड़ा।
हम्म।
लेकिन ममता बनर्जी स्टेटमेंट दे रही खाली, कहीं बाहर ही बाहर ही देख रहे हैं, कहीं भाजपा ही देख रहे हैं, लेकिन समाधान कौन करेगा?
हम्म।
आप आरोप लगाएंगे, सरकार आपकी है और दूसरे पर मरेंगे और चलता रहेगा, ऐसा कब तक चलेगा?
पहले राम के नाम पर और अब तो ममता बनर्जी की ओर से सीधा कहा गया है कि हनुमान जयंती के मौके पर भी दंगा हो सकता है और सीधे सीधे बीजेपी को ही इसके लिए वो जिम्मेदार बताती हुई नजर आ रही हैं।
नहीं, रामनवमी में दंगा हो सकता है और कौन दंगा करता है कौन नहीं करता है ये सारा उन्होंने पहले बता दिया। फिर हनुमान जयंती की भी वही बोल रहे हैं दंगा हो, अरे होता है तो आप क्या किस लिए हैं, रोकते क्यों नहीं है?
हम्म।
दो चार लोग बदमाशी करते हैं, चाहे कोई भी हो, उसको उठा क्यों नहीं डालते? कि यूपी में एक पत्थर मारने की हिम्मत किसी की नहीं होती है? ऐसा समय था 125 शहरों में कारफू चलता था उत्तर प्रदेश में, आज किसी का हिम्मत क्यों नहीं होता है?
हम्म।
इसका मतलब आपका कहीं ना कहीं योग है, आप चाह रहे हैं कि इस प्रकार घटना घटे, इससे आपको लाभ होगा और दूसरे को किसी ने आरोपित करके आपको छुटकारा मिल जाएगा। ऐसा नहीं हो सकता है। लोगों ने आपको वोट देके इसलिए सरकार बनाने का मौका दिया कि आप लोगों का कानून व्यवस्था ठीक करेंगे, लोगों का शांति से रहने का, लोगों का जान माल का सुरक्षा देंगे। आप आरोप लगा रहे हैं, ये अधिकार आपको किसने दिया?
हिंदू के त्योहारों पर जिस तरह की परंपरा रही है, Dilip Ghosh जी, आप या फिर बीजेपी के कई नेता या फिर आपके जो समर्थक हैं, हथियार लेकर अगर वो निकलते हैं तो फिर मामला दर्ज करता है। ममता बनर्जी कह रही हैं कि त्योहारों पर हथियार लहराने की जरूरत क्या है, आखिर किसको ताकत दिखाने की कोशिश में लगे रहते हैं बीजेपी के नेता? आप लोगों के ऊपर ही निशाना साधा है।
नहीं प, देखिए, पहली बार तो यह है कि इस बार विशेषकर हम भी बोले थे परमिशन चाहिए और कोई हथियार नहीं चाहिए, नहीं तो हम नहीं जाएंगे।
हम्म। जी।
हम रिश्ता में बारह साल से जाते हैं और धूमधाम से होता है, कोई गड़बड़ नहीं है, कहीं कोई हथियार नहीं है।
हम्म।
और उन्होंने कुछ मनगढ़ंत बात करके दूसरों को आरोपित करते हैं। कहीं नहीं था, इतने सैकड़ों जगह शोभा यात्रा कोई हथियार नहीं था, कोई गड़बड़ नहीं था। और कोई हथियार लेके मारपीट करने के लिए बच्चों को, महिलाओं को साथ के लेके जाता है क्या? तो समाज पूरा रास्ता में चलता है और उसको सुरक्षा देना सरकार की काम है, और गड़बड़ होता है तो सरकार जिम्मेदार है।
हम्म।
क्यों निश्चित नहीं करते हैं कि गड़बड़ नहीं हो पाएगा? और जहां से पथराव होती है वहां कुछ नहीं कार्रवाई होती है। जिनके ऊपर पथराव हो रहा है उन्हीं के ऊपर केस डाला जाता है, उन्हीं को दोषारोपित किया जाता है, मेरे नाम पर एफआईआर हुआ है, तो यही करते हैं वो लोग। उससे क्या फायदा होगा? एक सत्तर परसेंट से ज्यादा पॉपुलेशन जो हिंदू का है वो रास्ता में नहीं निकले, त्योहार ना मनाए, शोभा यात्रा ना करे, शादी का बाराती ना निकाले, शोभा यात्रा ना निकाले, उनके ऊपर कार्रवाई होगी।
जी।
और जो जानबूझकर गड़बड़ कर रहे हैं, सब सारा वीडियो देख लीजिए, हमने भी वीडियो किया है, सारा मीडिया लोग भी साथ में थे, कौन है उसमें?
हम्म।
और वो बोल दिया कि नहीं रमजान में हिंसा नहीं करते हैं लोग, उनको पहले सर्टिफिकेट दे दिया है। इसका मतलब क्या आप चाह रहे हैं कि वो गड़बड़ करे, आप कुछ नहीं करेंगे, इसलिए किसी को पकड़े नहीं जाते हैं कोई।
हम्म। पश्चिम बंगाल की अगर हम राजनीतिक इतिहास को देखें तो वहां पर हिंसा का एक रक्त चरित्र रहा है, समय समय पर किसी भी पार्टी की वहां पर सरकार बने, लेकिन बीते कुछ सालों में जब से बीजेपी मजबूत हुई है, राम के नाम पर अक्सर हम देख रहे हैं कि वहां पर किस तरह से हिंसा की खबरें अक्सर सामने आ रही हैं। और बीजेपी ये भी कह रही है, देखिए उनकी ओर से जिन शब्दों का इस्तेमाल किया गया है ममता बनर्जी की ओर से बीजेपी को लेकर, उनका कहना है केंद्रीय शक्तियां आती हैं, पांच सितारा होटलों में ठहरती हैं, दंगा भड़काती हैं, बीजेपी के बड़े नेताओं से मुलाकात करती हैं और फिर यहां से रफूचक्कर हो जाती हैं। Dilip Ghosh जी,
तो ममता बनर्जी दिल्ली जाती है, गोवा जाती है, यूपी, त्रिपुरा, आसाम जाती है, क्या दंगा भड़काने जाती है? हम बोले हैं क्या? राजनीतिक पार्टी का, सर्वभारतीय पार्टी, सब नेता सब जगह जा सकते हैं। क्या बंगाल में कुछ जगह क्या प्रोहिबिटेड इलाका है, निषिद्ध इलाका है क्या? वहां कानून व्यवस्था नहीं है, भारत की संविधान वहां लागू नहीं होती है, क्यों बार बार वहां होती है?
हम्म।
क्यों सरकार कुछ नहीं करती है? राजनीतिक हिंसा बंगाल में होता है, हर चुनाव में होता है। लोकसभा विधानसभा कुछ भी है, पंचायत चुनाव पांच साल पहले होता, दर्जनों लोग मारे गए थे, तीस पैंतीस लोग। और अभी भी लोकसभा चुनाव हुआ तीन साल पहले, वहां देश में शांतिपूर्वक हो गया और बंगाल में आग लगी, रास्ता हाईवे जाम हुआ, गोली चली, कई लोग मारे गए।
जी।
और अभी विधानसभा चुनाव उसके बाद पचास से ज्यादा लोग हमारे लोगों को हत्या किया गया है, कोई केस दर्ज नहीं होती है।
हम्म।
और आज भी लोग बेघर है, घर तोड़ दिया गया, दुकान लूट लिया गया, एक एफ आई आर नहीं लेती ममता बनर्जी। तो आ, आप अगर सत्ता में रह करके इसको चीजों को बढ़ाते जाएंगे तो बंद कैसे होगा?
उत्तर प्रदेश में मैंने बोला इतना हिंसा प्रबल प्रदेश था, आज क्यों नहीं होता है?
जी।
सरकार चुस्त दुरुस्त है, वो नहीं चाहते हैं कोई इस प्रकार हो। पूरा देश में विकास हो रहा है, देश आगे बढ़ रहा है, कोई नहीं चाहता दंगा फसाद।
हम्म।
तो आप चाह रहे हैं कि इसी की आगे बढ़ाकर आप राजनीतिक लाभ लेते हैं। सीपीएम वाले भी यही करते थे, बल्कि कम्युनिस्ट लोगों ने ही हिंसा का आमदनी की है।
हम्म।
वही लोग TMC में आए हैं, वही लोग राजनीति में हिंसा करते हैं चुनाव में, वही लोग इसमें भी हिंसा कर रहे हैं, और उनको कभी उनका ऊपर हाथ नहीं लगता, कोई कानून के सामने लाया जाता है, नहीं लाया जाता है।
हम्म। ठीक है। Dilip Ghosh जी, यही आरोप ममता बनर्जी की ओर से आप लोगों पर भी लगाए जा रहे हैं। वो कहती हैं कि अब वामपंथियों की राह पर बीजेपी निकल पड़ी है, आए दिन हिंसा को वो अंजाम देने की कोशिशों में लगी हुई है। तीन बड़ी कमियां अगर राज्य सरकार की हम जाने, क्योंकि अलग अलग हिस्सों से हिंसा की जिस तरह की तस्वीरें सामने आई हैं, यकीनन वो विचलित करने वाली हैं। अब हनुमान जयंती के मौके पर भी कहीं इस तरह की स्थिति नहीं बन जाए, आप लोगों की ओर से एहतियाती क्या कदम उठाए जा रहे हैं और राज्य सरकार की तीन बड़ी कमी जिसके कारण इस तरह की स्थिति वहां पर पैदा हो गई है?
नहीं, ममता बनर्जी क्या चाहती है हिंदू लोग त्योहार मनाना बंद कर दें? ये क्या बांग्लादेश पाकिस्तान हो गया क्या? वो रास्ता में ना निकले और कोई निकलेगा तो उसी को ऊपर पथराव होगा, अटैक होगा। उनकी जिम्मेदारी नहीं है सुरक्षा देने के लिए। और रामनवमी के दिन वो धरना दे रही थी कलकत्ते में और हिंदू समाज को गाली दे रही थी, फिर भी हिंदू समाज शांत है।
जी।
मैं कह रहा हूं हिंदू समाज शांत है, सत्तर परसेंट से ज्यादा लोग हैं और थोड़े लोग उसका ऊपर पथराव करेंगे, आक्रमण करेंगे। अगर हिंदू समाज से कुछ लोग अगर बिगड़ जाए, सिरफिरा बन जाए, तो कौन संभालेगा उसको? म्यांमार जैसा हालत हो जाएगा, रोहिंग्या बनकर भागना पड़ेगा सबको वहां से। ममता बनर्जी वही चाहती है, उसमें से उनका शायद राजनीतिक लाभ मिल सकती है, लेकिन समाज का, देश का कोई नहीं हित होगा। और ऐसे जो पार्टी है जो खुद भ्रष्टाचार में और ऊपर तक डूबा हुआ है, उनके मंत्री, नेता, एमपी, एमएलए जेल में जा रहे हैं, हर घटना में सीबीआई इंक्वायरी हो रही है। कलकत्ता में आई है, जगह जगह धरना चल रहा है, डीए के लिए सरकारी कर्मचारी धरना दे रहे हैं, जो एसएससी पास आउट है, चार दो साल से वो धरने में बैठे, उनका नौकरी बिक गई कहीं पर। तो इससे बचने के लिए ममता बनर्जी ये सब नाटक कर रही है, लोगों को भ्रमित करने के लिए, मीडिया का दिशा बदलने के लिए, थोड़ी देर राहत के लिए ये सब जानबूझ के करा रही है।
हम्म।
नहीं तो पहले से कैसे घोषणा कर देती है होगी कौन अच्छा है कौन बुरा है, लोगों को क्लीन चिट कैसे दे देती है।
हम्म।
इसलिए ममता बनर्जी जो बचना चाह रही है ये सब घटना करके, ये दो दिन के बाद ठंड हो जाएगा, लेकिन उनको जवाब देना पड़ेगा लोगों के सामने।
वो कह रही है हनुमान जी को लेकर बहुत सम्मान है, लेकिन बीजेपी वाले कुछ भी करा सकते हैं और इसी मंशा के साथ बीजेपी वाले घूमते रहते हैं बंगाल में। Dilip Ghosh जी
सुनिए, अगर नहीं उनके मन में सामान्य सम्मान होता भगवान राम के बारे में, हनुमान के बारे में, एक दिन तो छुट्टी दे देता रामनवमी में, ईद में दो दिन छुट्टी मनाती है, ईद पर राष्ट्रीय पर्व हो गया बंगाल का, और रामनवमी का बहिष्कार होता है, छुट्टी तो नहीं, उस दिन जाकर वो धरना दे रही थी और गाली दे रही थी हिंदू समाज को।
हम्म।
ये कौन सा सम्मान है? व्यवहार से पता चलता है ना। सीए पारित होता है तो कहीं गड़बड़ होता तो एक दिन में बंद हो जाता, तीन दिन चार दिन बंगाल में चला, ढाई सौ करोड़ का रेल का प्रॉपर्टी बर्बाद हुआ।
हम्म।
रेलगाड़ी जला दिया गया, रेल का स्टेशन फूंक दिया गया, वहां तक लाइन भी उखाड़ दिया गया।
हम्म।
नूपुर शर्मा वाली घटना हुई, देश में टेंशन हुई, लेकिन एक दिन में ठंडा हो गया। बंगाल में तीन दिन तक चला, उसमें बीजेपी का ऑफिस सारा जला दिया गया, मंदिर तोड़ा गया, उसके साथ क्या मतलब है?
हम्म।
और ममता बनर्जी की पुलिस सारे हम देखते रही, ना एक एफआईआर, ना लाठी चला, ना एक अरेस्ट हुआ, हजारों लोग रास्ते में उतरे थे। और परसों भी आप देखें हावड़ा में एक दिन गड़बड़ हुआ, दूसरे दिन हजारों लोग रास्ते में उतर के तोड़फोड़ की, किसी को अरेस्ट नहीं किया।
ठीक है जी, हम्म।
गाली किसको दे रहे हैं? बीजेपी वालों को। बीजेपी कहां था वहां?
ठीक है,
इसलिए ममता बनर्जी को मनसूबा वो साफ है, लोगों के सामने साफ है।
ये तो आप लोगों के बीच जो आरोप प्रत्यारोप हैं उस पर सवाल हो गए, लेकिन दिलीप घोष जी, चूंकि आप पश्चिम बंगाल बीजेपी के बड़े नेता हैं, इस वजह से सीधा सा सवाल, सागर दिघी उपचुनाव में बीजेपी को भी, टीएमसी को भी, सभी को हार का सामना करना पड़ा है, लेफ्ट कांग्रेस दल वहां पर आगे निकल गए, क्या एक तरह की बेचैनी भी है? बीजेपी पर आरोप लग रहे हैं ध्रुवीकरण के, क्योंकि बार बार हिंदुओं की आप बात करते हैं, उधर आरोप लग रहे हैं तुष्टिकरण के, और अब पंचायत के चुनाव भी होने वाले हैं, तो पंचायत के चुनाव में भी क्या हिंदू मुस्लिम करके अपने राजनीतिक वोट बैंक को मजबूत करने की एक कवायद है?
देखिए, जहां चुनाव की आप बात कर रहे हैं वहां सत्तर परसेंट मुस्लिम वोट है।
हम्म।
बीजेपी को कुछ पाना नहीं वहां, हमें कोई उम्मीद भी नहीं है। हम चुनाव लड़ रहे थे, कभी सीपीएम कांग्रेस का सीट था वो टीएमसी की तरफ गया था, मुस्लिम वोट गया था। इसलिए जिनकी मुस्लिम वोट की जरूरत है वो इस प्रकार नाटक करते हैं, मुसलमान को रिझाते हैं, और बेचारे गरीब अनपढ़ मुसलमान इनके बहकाव में आकर के इस प्रकार काम करते हैं। फिर हिंदू समाज का गुस्सा आएगा तो कौन संभालेगा? इसलिए ये फालतू राजनीति जो करते हैं, घटिया राजनीति, बीजेपी इस प्रकार राजनीति नहीं करता, विकास की राजनीति करता है। पूरा देश में सबका साथ सबका विकास का राजनीति करता है, तभी लोग बीजेपी को विश्वास करते हैं। हर चुनाव में बीजेपी तो जीत रही है सब जगह, इनकी इलाका सिकुड़ रही है, अस्तित्व का संकट में जूझ रही है सारे विरोधी दल।
हम्म।
इसलिए देखिए पूरा देश में इस बार दंगा फसाद कराया जा रहा है नरेंद्र मोदी को बदनाम करने के लिए। इसमें देश भी बदनाम हो रही है, विदेश में नरेंद्र मोदी को नोबेल शांति पुरस्कार देने की बात आ रही है, इसलिए उनको बदनाम करो, गाली दो, देश का बदनाम करो, तो उससे फायदा किसका होगा? नरेंद्र मोदी को बदनाम नहीं कर सकते लोग, दुनिया जानती है देश उनके साथ है।
आप एक बड़ी बात कह रहे हैं, आप कह रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को नोबेल पुरस्कार देने की बात आ रही है, उस रेस में वो आगे चल रहे हैं, इस वजह से मोदी सरकार को बदनाम करने की साजिश रची जा रही है।
लेकिन ये अपना अस्तित्व बचाने के लिए समाज को विभाजन करके ये घटना कर रही है।
कौन सी ताकतें हैं जो इसको लेकर साजिश रच रही हैं?
जो ताकत आके यहाँ धरना दे रहे हैं, मोदी जी को गाली दे रहे हैं, अपशब्द बोल रहे हैं, जिनको हजम नहीं हो रही देश की प्रगति और मोदी जी का जो सम्मान दुनिया में है, तो इसीलिए देखिए बिहार में भी हो रही, महाराष्ट्र में दंगा हो रही, झारखंड में भी हो गया, बंगाल में हो गया।
हम्म।
क्यों अचानक ऐसा हुआ? बीजेपी को तो कुछ करने की जरूरत नहीं, बीजेपी विधानसभा भी जीत रही है, बीजेपी लोकसभा दो दो बार जीते, अगले बार भी जीतेगी, पूरा समाज बीजेपी के साथ है और जो लोग मोदी को, बीजेपी को गाली देकर अपना रोटी सेकते थे, इनकी हालत खराब हो रही है, इसीलिए मोदी को बदनाम करो। यहाँ बोल बोल के कोई फायदा नहीं हुआ, लोग नहीं सुन रहे हैं।
हम्म।
विदेश में बदनाम करने की ये साजिश चल रही है, उसमें ये सारे विरोधी पार्टियां एक, एक साथ है और इसीलिए जानबूझकर इस प्रकार घटना घटाया जा रहा है।
खासतौर से रामनवमी के मौके पर जहां दंगे हुए बिहार और पश्चिम बंगाल का मैं जिक्र करूं, यहां पर बीजेपी की सरकार नहीं है। विरोधी दल आरोप लगा रहे हैं कि जहां पर सरकारें नहीं हैं वहां पर दंगा फसाद करके अपने राजनीतिक वोट बैंक को मजबूत कर रही है बीजेपी, इस कोशिशों में लगी हुई है, लेकिन कामयाब वो नहीं होगी। बिहार में भी देखें, बंगाल में भी देखें।
गुजरात नहीं, गुजरात में भी हुआ है ना, पहली बार हुआ है, वहां बीजेपी की सरकार है, एक तरफा है। महाराष्ट्र में जो हुआ है औरंगाबाद में, संभाजीनगर में, वहां भी तो बीजेपी शिवसेना की सरकार है। पूरा देश में कहीं ना कहीं टेंशन पैदा किया जा रहा है जानबूझ करके। केवल वही है कि केंद्र सरकार का ऊपर ये आरोप आ जाए कि ये संभाल नहीं पा रहे हैं, मोदी को बदनाम करो। ये बहुत बड़ा साजिश है। पैसा विदेश से आ रहा है, कोई सरोज अंकेल, कोई कोई जिसका नाम आ रहा है आजकल, खुले आम बोल रहे हैं कि मोदी को बदनाम करो, पैसा भी भेज रहे हैं, कितने सैकड़ों हजार करोड़ करोड़ रुपया है वो भी हिसाब है, किसके पास आया, किस अकाउंट में, कहां तक गया, कई बड़े बड़े लॉयर है, नेता है, एनजीओ है, उनके नाम से आया है, ये सब उन्हीं से मिले हुए हैं और उसका परिणाम है कि पूरा देश को अस्त व्यस्त किया जा रहा है बदनाम करने के लिए।
हम्म। हम्म। एक आखिरी सवाल दिलीप घोष जी आपसे मेरा है। सवाल यह है कि रामनवमी के मौके पर दस हजार जुलूस निकालकर एक करोड़ लोगों को सड़क पर उतारकर ताकत भी दिखाया गया, राम जी का जन्मदिन भी मनाया गया रामनवमी के खास मौके पर। अब हनुमान जयंती को लेकर बीजेपी का क्या है प्लान, क्या है तैयारी?
बीजेपी का कोई प्रोग्राम नहीं, कहीं पर बीजेपी का ना तो झंडा है ना तो नाम है।
हम्म।
रामनवमी पूरा देश का पर्व है, जो राम को हजम नहीं कर पाते हैं, सहन नहीं कर पाते हैं। मैंने बोला ना, रामनवमी पर और जो धरना देते हैं और ईद का छुट्टी देते हैं, पता चलता है उद्देश्य क्या है।
हम्म।
इसलिए बीजेपी की कोई एजेंडा नहीं है। जो त्यौहार इस देश की है, परंपरा है, लाखों हजारों साल से चलता है, उसमें हम भागीदार होते हैं। जो भारतीय नहीं हो पाते हैं, बात बात पे कोई लंदन जाता है, कोई रसिया चाइना जाता है, कोई विदेशी ताकतों को बुला कर लाता है यहाँ देश में मोदी के साथ लड़ने के लिए, ये लोग का एजेंडा है, वो ही कर रहे हैं।
जी।
हम देश के साथ हैं, देश की परंपरा संस्कृति के साथ हैं, देश की जनता के साथ हैं।
एक छोटा सा सवाल आप ही की बातों से निकला है, आपके ईद की जो छुट्टी है दिलीप घोष जी की आंखों में वो ज्यादा चुभ रही है, और साथ ही आपने कहा हमको नहीं चाहिए मुसलमानों के वोट, तो क्या मुस्लिमों की वोट बीजेपी को नहीं चाहिए? फिर सबका साथ सबका विश्वास कैसे हासिल होगा दिलीप घोष जी?
नहीं चाहिए, नहीं बोला हमने। मुसलमान बंगाल में हमको वोट नहीं देते हैं और जहां मुस्लिम प्रधान इलाका है वहां हम जीतते भी नहीं है, इसलिए हमें कोई उम्मीद नहीं है, कोई आशा भी नहीं है, कोई झगड़ा भी नहीं, हम जाते नहीं वहां।
हम्म।
जब देंगे ठीक है, जहां देते हैं ठीक है।
हम्म।
वोट सबको अधिकार है, लोकतांत्रिक देश में कौन किसको वोट देगा उनका अधिकार है, हमें कोई खेद नहीं है, उनको छोड़ करके हम सरकार बना रहे हैं। लेकिन इस विकास का लाभ उनको भी मिल रहा है। माननीय प्रधानमंत्री बोलते हैं कि हम मुख्य पार्टी है, हम सरकार में, हमारी जिम्मेदारी है हर समाज का, हर तबका का विकास हो, इसको देखने का, वो हम देखते हैं, इसलिए सबके पास जाते हैं। लेकिन निर्णय उनका है।
ठीक है,
ऐसे बहुत समाज नहीं देते, आज देते हैं, आगे भी देंगे। लेकिन मैं कह रहा हूं, आप जो मूल समाज है उसकी त्योहार को सम्मान नहीं करेंगे, छुट्टी नहीं देंगे और दूसरे लोगों को छुट्टी देंगे, इससे मतलब क्या है?
ठीक है,
विभाजन कौन करता है? कम से कम विरोध तो मत करिए। और रामनवमी के दिन और बैठ कर धरना देंगे, जानबूझ करके अड़चन पैदा करेंगे और दूसरों को प्रोत्साहन देंगे, उनको क्लीन चिट देंगे कि ये झगड़ा नहीं करते हैं।
ठीक है,
ये मानसिकता प्रकाश होती है ना, इसलिए जो बोल रहे हैं उनको सोच के बोलना चाहिए कि क्या बोल रहे हैं और क्या कर रहे हैं।
ठीक है, ठीक है। बहुत शुक्रिया दिलीप घोष जी, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी के और सांसद हमारे साथ जुड़े हुए थे।